हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप टॉप 25 क्वेश्चन देखने वाले हो मौर्य साम्राज्य से, जो कि आपकी 67वीं BPSC और CDPO के लिए है। ध्यान रखेंगे, मौर्य साम्राज्य से बिहार स्पेशल आप देख रहे हो, मतलब बिहार से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन मौर्य साम्राज्य में बन सकता है या बनता है, एग्जाम में पूछा जा चुका है और आपके आने वाले एग्जाम में पूछेगा, उसी का आप 25 क्वेश्चन आज के सेट में देख रहे हो। इससे पहले इस टॉपिक का एक और क्लास अपलोड किया गया था, अगर उसे आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप उसे देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। देखिए आज का पहला सवाल, किस विद्वान के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य ने पालीब्रोथस यानी पाटलिपुत्रक नामक जो ये है उपनाम धारण किया, बताना है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी हो जाएगा सही जवाब, स्ट्रेबो के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, भाब्रू स्तंभ हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। भाब्रू स्तंभ में अशोक ने अपने आप को मगध का सम्राट बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया? आजीविकों ने, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। फ्रेंड्स, जो मैंने बीपीएससी का प्रैक्टिस सेट करवाया था उसमें यह बताया था कि यह सवाल बीपीएससी में पहले पूछा जा चुका है और इसके बारे में काफ़ी सारी बातें बताई जा चुकी है। तो आप एक बार ज़रूर, अगर 67वीं BPSC और CDPO का आप एग्जाम देने वाले हो तो आप ज़रूर एक बार प्लेलिस्ट चेक करिएगा, काफ़ी सारा वीडियोज़ है, आप उसे देख लीजिएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक की राजधानी कहाँ थी? बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पाटलिपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य प्रशासन के संबंध में कौन सा कथन सही है? देखिए उपरोक्त सभी या उपयुक्त सभी जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यह केंद्रीयकृत था, करों का बोझ बहुत ज़्यादा था और प्रशासन जो था वो बहुत हार्ड था, कानून व्यवस्था बहुत कड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के संबंध में कौन सा कथन सही है? यहाँ पे भी आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसने धर्म विजय की नीति अपनाई, उसने विदेशों से संबंध स्थापित किए, अच्छे संबंध स्थापित किए और उसने प्रजाहित और कल्याण के भी उपाय किए थे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देवनामप्रिय के नाम से किस शासक ने अपने आप को संबोधित किया? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, अशोक, अशोक ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, धम्म महामात के क्या कार्य थे? देखिए धम्म नीति को सही से चालू करवाना, लागू करना, यानी धम्म नीति का क्रियान्वयन करवाना, लोगों के बीच दान वगैरह वितरण करना और जन कल्याण के उपाय करना, लोगों के हित के लिए काफ़ी सारा उपाय किया गया था। तो धम्म महामात का काम क्या होता था? ये ऑप्शन नंबर ए, बी और सी तीनों सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्यकालीन प्रशासन में राजूक के क्या कार्य थे?
क्या इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर फिर से डी, न्याय करना, ग्रामीण प्रशासन को कंट्रोल करना और राजस्व विभाग का देखरेख करना। ये तीनों कौन करते थे? राजू उपाधि धारण करने वाले लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के किस अभिलेख में दान और धम्मदान के अंतर को स्पष्ट किया गया है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नौवें शिलालेख में, अशोक के नौवें शिलालेख में दान और धम्म दान के बीच के जो अंतर है उसे बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य साम्राज्य के पतन में कौन सा काम कारण है वो शामिल नहीं है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। आर्थिक संकट नहीं एक कारण था, विदेशी आक्रमण की वजह से मौर्य साम्राज्य का पतन हुआ, अयोग्य शासक की वजह से और प्रांतीय विद्रोह होने लगा था, मगर आर्थिक संकट नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक की धम्म नीति की जानकारी मिलती है। देखिए धम्म नीति की दूसरा, सातवां और द्वादश, इन तीनों शिलालेख से मिलता है। Option number A B C बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नंदवंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? यहाँ पे के नहीं होगा, नंदवंश ने शासन किया। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मौर्य वंश ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या था? बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इंडिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र के लेखक हैं, बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा? बी सही जवाब, कौटिल्य ने लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र की शासन व्यवस्था का विस्तृत वर्णन किस विदेशी यात्री के वृत्तांत में मिलता है? मेगास्थनीज, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रगुप्त मौर्य के उपरांत मौर्य साम्राज्य का शासक बना। बिंदुसार, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मौर्य शासक के दरबार में आजीवक भविष्यवक्ता पिंगलवत्स रहता था? बिंदुसार के ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक द्वारा अपने पड़ोसियों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंधों का उल्लेख मिलता है। शिलालेख तेरह में, option number C. Next question, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अशोक के शासनकाल में तीसरा बौद्ध संगीति हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मोगली पुत्र तिष्य ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कब हुआ था?
दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था, option number A. Next question, किस युद्ध में हुए भारी तबाही और जान माल की हानि को देखकर अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ और उसने युद्ध नीति को त्याग कर धम्म नीति की घोषणा की थी? कलिंग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्यकालीन विद्वान में किन किन का नाम आता है, इन तीनों में से बताना है। देखिए ऑप्शन नंबर ए, बी और सी, यहाँ पे तीनों आपका सही हो जाएगा। कौटिल्य, पाणिनि और उपावर्ष, ये तीनों थे, तो ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्यकालीन स्थापत्य के सुंदर उदाहरण है पाटलिपुत्र स्थित राजप्रसाद के अवशेष, दीदारगंज की पक्षी और बाबर की गुफाएं, ये यहाँ पे तीनों हो जाएगा। फ्रेंड्स बाबर नहीं, यहाँ पे मिसप्रिंट है, बराबर की गुफाएं, बाबर की गुफाएं नहीं, बराबर, जो मैंने पहले क्वेश्चन बताया था, बराबर की गुफाएं, ये तीनों हो जाएगा। ध्यान रखेंगे मौर्यकालीन स्थापत्य के सुंदर उदाहरण। तो फ्रेंड्स अभी आपने टॉप 25 क्वेश्चन देखा, आशा करता हूँ क्लास अच्छा लगा होगा। अभी बहुत सारा प्रैक्टिस सीट आपके लिए आएगा ABC ACADEMY पर। अगर आपने अभी तक ABC ACADEMY को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल के साथ बने रहिएगा, अपना प्यार देते रहिएगा। फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thanks.